हेलो फ्रेंड्स, यदि अभी आपकी रिसेंटली डिलीवरी हुई है और अब आपको ये कंफर्म करना है कि आपके पीरियड्स कब से रिज्यूम होंगे, यानी कि आपके पीरियड्स वापस कब से आना लगेंगे, तो मैं drsushilasaini, gynecologist and obstetrician, आज आपको यही बताने जा रही हूँ कि डिलीवरी के बाद आपको नॉर्मल पीरियड कब स्टार्ट हो सकते हैं। जनरली जब भी पीरियड स्टार्ट होते हैं तो जनरली एक महीने का टाइम लेते हैं, लेकिन यदि आप ब्रेस्ट फीड कराती हैं बच्चे को तो ये डिले हो सकते हैं। कई बार दो महीने बाद आते हैं, कई बार तीन महीने बाद आते हैं। लेकिन जब भी डिलीवरी होती है तो डिलीवरी से लेकर 21 दिन तक या एक महीने तक नॉर्मली ब्लीडिंग स्टार्ट रहती है, जो कि बच्चे डिलीवर होने के बाद के जो अंदर के कोई प्लासेंटा के पीसेस हो सकते हैं, मेम्ब्रेन्स हो सकती हैं, या अंदर की जो डेसिडो, अंदर की जो लेयर होती है वो शेड ऑफ होकर बाहर आती है। तो एक से दो हफ्ते तक तो ब्लीडिंग जैसी ब्लीडिंग होती है, रेड कलर की ब्लीडिंग होती है, लेकिन सेकेंड वीक के अंदर ये हल्की गुलाबी रंग की आने लगती है और थर्ड वीक के अंदर ये वाटरी वाइट कलर की हीलिंग जो डिस्चार्ज होता है, जैसे कि कोई घाव भरता है और उससे जो पानी निकल के आता है उस तरीके की डिस्चार्ज आने लगता है। तो जनरली ये तीन हफ्ते के अंदर ख़त्म हो जाता है और इसको लोकिया कहा जाता है। तो ये जनरल पीरियड्स नहीं होते हैं, ये डिलीवरी के होने वाली बाद का स्पेशल डिस्चार्ज होता है और उसके बाद में ये धीरे धीरे नॉर्मलाइज होने लगता है। अब एक से डेढ़ महीने के बाद जब अंदर का लेयर वापस से ग्रो करता है तो नॉर्मल पीरियड आ सकता है, लेकिन जैसे जैसे हम फीड कराते हैं बच्चे को, हमारे शरीर में प्रोलैक्टिन का लेवल बढ़ता है और प्रोलैक्टिन के लेवल बढ़ने के कारण महीना नहीं आता है। तो वो जितना फ्रिक्वेंसी आपके बच्चे को फीड कराने की है उतने ही आपके पीरियड डिले होते हैं। इसको लैक्टेशनल एमेनोरिया कहा जाता है, यानी कि दूध पिलाने के दौरान आपका महीना नहीं आना। लेकिन एक बात सावधानी की है कि जब आपके महीने नहीं आ रहे हैं तो ये गलती नहीं करना कि आपको प्रेगनेंसी नहीं होगी, यानी कि यदि आप सेक्सुअली एक्टिव हैं तो आपको प्रेगनेंसी हो सकती है। ये बहुत बड़ी लापरवाही हो जाती है कि हम ये समझ कर चलते हैं कि हमारे पीरियड्स नहीं आ रहे हैं और हमें प्रेगनेंसी नहीं होगी, और ऐसी स्थिति में आपको ये पता भी नहीं चलता कि आपको प्रेगनेंसी हो चुकी है, और जब आप डॉक्टर के पास पहुंचते हैं तो बहुत ज़्यादा लेट हो चुके होते हैं और आपका बच्चा काफ़ी बड़ा हो चुका होता है और उस टाइम पर अबॉर्शन करने की सलाह नहीं दी जाती है। तो यदि आप सेक्सुअली एक्टिव हैं तो प्रिकॉशंस ज़रूर यूज़ कीजिए, और यदि आप प्रिकॉशंस यूज़ नहीं कर सकते तो आप गोली या दवाई कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स यूज़ कर सकती हैं। अब यदि आप ब्रेस्ट फीड रात को कराती हैं तो ये पीरियड और लंबा खिंच जाता है, क्योंकि रात को जब भी आप फीड कराती हैं, प्रॉपर फीड कराती हैं, तो एमेनोरिया यानी कि महीना नहीं आने का ड्यूरेशन बढ़ जाता है और ये कई बार किसी किसी लेडीज़ में छः महीने से एक साल तक भी होता है। तो ऐसी स्थिति में आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपके पीरियड्स नहीं आ रहे हैं तो इट्स एब्सोल्युटली नॉर्मल, लेकिन फिर भी आपको शक लगता है कि कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप डेढ़ दो महीने बाद जाकर सोनोग्राफी करवा सकती हैं, जिससे कि ये क्लियर हो जाए कि बच्चेदानी के अंदर किसी प्रकार का कोई कचरा या टुकड़ा या और कोई पीसेस नहीं बचे हैं और आपका बच्चेदानी का जो साइज़ है, यूट्रस का साइज़ नॉर्मली रिज्यूम हो गया है, क्योंकि जैसे ही बच्चा डिलीवर होता है साइज़ काफ़ी बड़ा होता है और वो धीरे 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 रिग्रेस होकर नॉर्मल साइज़ की तरफ जाता है। नॉर्मल साइज़ होने में कम से कम छः से आठ हफ्ते का टाइम लग जाता है और दोबारा नॉर्मली महीना रिज्यूम होने में भी एक से दो महीने का टाइम लग जाता है और नॉर्मल ब्लीडिंग आपकी तीन हफ्ते तक तो होती ही होती है, जो कि delivery के बाद होती है। तो इस तरीके से आप ये समझ सकते हैं कि नॉर्मल delivery के बाद तीन महीने तक, तीन हफ्ते तक तो आपकी नॉर्मली ब्लीडिंग होने वाली है। उसके एक महीने के बाद या दो महीने के बाद आप नॉर्मली पीरियड्स आपके रिज्यूम हो सकते हैं। लेकिन यदि आप दूध अच्छे से पिलाते हैं बच्चे को तो ये पीरियड आपका छः महीने या एक साल तक भी खिंच सकता है और ऐसी स्थिति में प्रेगनेंसी हो सकती है, तो इसे इग्नोर ना कीजिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।